हेलो फ्रेंड्स, मैं रवि स्वागत करता हूं अपने चैनल रवि Study zone में। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो नंबर सिक्स है, ठीक है। इसके पहले मैंने पांच वीडियो अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है जीके का, ठीक है। तो आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख लीजिए, UPSSSSC PET के नाम से मैंने सेव किया है, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, और जो लोग नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक था, ठीक है। तो बताइए गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण ग्रहण कर सुल्तान कहलाने कहलाने वाला प्रथम शासक था? महमूद गजनवी, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, महमूद गजनी से सभी आक्रमण में सर्वाधिक, यहाँ पे आक्रमण होगा, ठीक है। महमूद गजनी के सभी आक्रमण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? तो जो महमूद गजनी थे उनके जो सभी आक्रमण में से सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण था सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, जो कि 1525 से 1526 के बीच चला, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्या है, महमूद गजनी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अलबरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की? तो अलबर अलबरूनी ने किस ग्रंथ की रचना की? किताब उल हिंद, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी। तो जो दिल्ली सल्तनत काल था उसका जो दरबारी भाषा था वो फारसी थी, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो आगरा आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी के द्वारा की गई, ठीक है। आगे वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु चौगान यानी कि पोलो खेलते हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु पोलो खेलते हुई थी, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, कुवत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो कुवत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस खिलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो इल्तुतमिश की। मोहम्मद गौरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? ठीक है, तो मोहम्मद गौरी विजित प्रदेशों यानी कि जो प्रदेश जीत गया था उसको, उसकी देखभाल के लिए किस व्यक्ति को वह छोड़कर गया था कि ये जो प्रदेश है उसकी तुम देखभाल करना? तो कुतुबुद्दीन ऐबक के ऊपर सब छोड़ के गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए? तो अलाउद्दीन खिलजी के का, काल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुआ, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सन तेरह सौ उनतीस से तेरह सौ तीस के बीच किसने तांबे के सिक्के के रूप में सांकेतिक मुद्रा प्रचलित की? तो मुहम्मद बिन तुगलक ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है। लोधी वंश का अंतिम शासक था इब्राहिम लोधी, ठीक है। उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक, दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो रजिया सुल्तान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिसने दक्षिण अफ्रीका को पराजित, सॉरी दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया, ठीक है। दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिसने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया? तो अलाउद्दीन खिलजी थे, ठीक है, जो दिल्ली के प्रथम सुल्तान थे जिन्होंने क्या किया, कोशिश किया कि हम दक्षिण भारत को पराजित कर दें, ठीक है। आगे क्या है, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो मोरक्को से, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण करने वाला था महमूद गजनवी, ठीक है। भारत पर प्रथम तुर्क, तुर्क आक्रमण करने वाला कौन था? महमूद गजनवी। चलिए नेक्स्ट देखिए, कौन अपने को बुत किशन, सॉरी बुत सिकन यानी कि मूर्ति भंजक, मूर्ति को तोड़ने वाला कहता था, ठीक है। तो कौन कहता था अपने आप को? महमूद गजनवी, ठीक है। महमूद गजनवी ने कौन सी उपाधि धारण की? तो यामीन उद-दौला और अमीन उल मिल्लत, ठीक है। ये मोहम्मद गजनवी की उपाधि थी, ठीक है। उपाधि से क्वेश्चन बनते हैं तो ये दोनों को आप याद रखिएगा, ठीक है। यामीन उद-दौला और अमीन उल मिल्लत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, महमूद गजनी किस वंश का था? तो ये यामिनी वंश का था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला इतिहासकार में कौन शामिल था? ठीक है, तो बताइए महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला इतिहासकार में कौन शामिल था? तो अलबरूनी, उतबी और लेखक वैहाकी, ठीक है। और ये लोग किताब लिखे थे कौन कौन से? अलबरूनी लिखे थे किताबुल हिंद, उतबी लिखे थे तारीख यामिनी और वैहाकी ने लिखा था तारीख सुतुबदीन, ठीक है। तो तीनों किताब को देख लीजिएगा, ये तीनों मोहम्मद गौर सॉरी मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आए थे, ठीक है। और कौन कौन सा किताब लिखे थे?
ये भी देख लीजिए। किताब उल हिंद अलबरूनी ने, तारीख ए यामिनी उतबी ने और तारीख ए कुतुबुद्दीन ने किसने लिखा था? लेखक बैहाकी ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए अगला क्या है, किसने इक्तादारी प्रथा चलाई? तो इल्तुतमिश ने, ठीक है। लाल बख्श के नाम से जाना जाना जाने वाला भारतीय शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। चलिए आगे देखिए, भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक माना जाता है। तो जो मुस्लिम राज्य था उसका संस्थापक किसे माना जाता है? मोहम्मद गौरी को, ठीक है। आगे क्या है, कुतुब मीनार के कार्य को पूरा किया इल्तुतमिश ने। चलिए नेक्स्ट देखिए, अलबरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? तो इसके पहले बताए थे हमने महमूद गजनवी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, दक्षिण अफ्रीका का यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था कौन? इब्न बतूता, ठीक है। और इसका पहले क्या था, ये लोग महमूद गजनी के काल में आए थे कौन? अलबरूनी, उतबी और बैहाकी। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, महमूद गजनवी के काल में ये तीनों आए थे, ठीक है। और, और <coughs> अलबरूनी किसके काल में? महमूद गजनवी के भी काल में, ठीक है। और इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं करना है। चलिए नेक्स्ट देखिए, किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? मुबारक शाह खिलजी ने अपने आप को क्या घोषित किया? खलीफा, ठीक है। भारतीय इतिहास में बाजार नियमों यानी कि मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसने की? तो अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। अलबरूनी द्वारा लिखी पुस्तक किताबें उल हिंद या तरीके उल हिंद में किन विषयों की समीक्षा की है? ठीक है, तो अलबरूनी द्वारा लिखी पुस्तक जो किताब उल हिंद या फिर उस कहिए तरीके उल हिंद में किन विषयों की समीक्षा की है? तो भारतीय गणित, भारतीय इतिहास, भूगोल और खगोल और दर्शन के बारे में उसमें लिखा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, ग्यारहवीं सदी के भारत के दर्पण किसे कहा जाता है? किताब उल हिंद को, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली सल्तनत का वह प्रथम सुल्तान जिसने अस्थायी सेना की नींव रखी, ठीक है, या फिर रखी होगा, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने अस्थायी सेना की नींव रखी? तो अलाउद्दीन खिलजी थे, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गुलाम वंश के शासकों का क्रम यहाँ पे दिया गया है। तो पहले कुतुबुद्दीन ऐबक, फिर आराम शाह, फिर इल्तुतमिश, फिर रजिया सुल्तान, इस तरह शासक बने गुलाम वंश में, ठीक है।
आगे देखिए, अलाई दरवाजा का मुख्य द्वार कुतुब मीनार कहलाता है, ठीक है। हिंदुओं द्वारा दिया जाने वाला भूमि कर खराज, ठीक है। तो देखिए, हिंदुओं द्वारा भूमि हिंदुओं द्वारा दिया जाने वाला जो भूमि कर था उसे खराज कहा जाता था। मुस्लिमों द्वारा दिया जाने वाला भूमि कर उस, मुस्लिम पर लगने वाला धार्मिक कर जकात। और मोहम्मद गौरी किस वंश का था? संसबनी। चलो क्लियर, आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए, भारत का पहला शासक जिसने मोहम्मद गौरी को पराजित किया तो सोलंकी शासक भीम द्वितीय, ठीक है। इसने क्या किया तो मोहम्मद गौरी को पराजित करने वाला पहला भारतीय शासक यही था, ठीक है। चलिए आगे देखिए, मोहम्मद गौरी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण था तराइन का द्वितीय युद्ध, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण यही था मोहम्मद गौरी का। चलिए आगे क्या है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक था रामचंद्र देव। चलिए नेक्स्ट देखिए, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत के किस वंश का राज्य स्थापित हुआ? बताइए, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत का भारत की किस वंश का राज्य स्थापित हुआ? तो सैयद वंश का, ठीक है। किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? तो फिरोज तुगलक के शासनकाल में सबसे अधिक गुलाम थे, ठीक है। और देखिए इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, पीडीएफ के बारे में वीडियो के एंड में बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। वन लाइनर कर लीजिए, उसके बाद तो एमसीक्यू कराएंगे ही, ठीक है। किस सुल, किस सुल्तान ने बेरोजगार को रोजगार दिया? तो फिरोज तुगलक, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी लाहौर। और देखिए शुरू से मैंने पांच वीडियो अपलोड कर दिया है और ये छठा वीडियो है। हर वीडियो में चालीस पचास क्वेश्चन है, तो और वीडियो भी दस दस मिनट का, आठ आठ दस दस बारह मिनट का है। तो ऐसे आपका क्या होगा कि अच्छे से आप एक दो बार देख लीजिएगा तो क्वेश्चन बहुत आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। बजाय कि आप क्वेश्चन जो लगाते हैं, क्वेश्चन भी लगाया जाए। देखिए टेस्ट होता है, उसमें चार ऑप्शन दिया जाता है, उसमें आप टिक करते हैं, वो तो टेस्ट अपने आप को चेक करने के लिए होता है, ठीक है। और इस तरह फिलहाल आप जीके रटिए जितना आप कर सकें, ठीक है। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, किस सुल्तान ने बेरोजगार को रोजगार दिया? फिरोज तुगलक। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी लाहौर। अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई? तो जफर खान की मृत्यु हो गई मंगोलों से लड़ते हुए, ठीक है। तुगलकनामा के रचनाकार थे अमीर खुसरो।
और मैंने आज करंट का वीडियो नहीं डाला, कल मैं करंट का वीडियो भी लगाऊंगा अगस्त माह का। तो मैंने आप देखिए करंट का जो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, पहले मैं मंथ वाइज चलूँगा और जो कुछ क्वेश्चन होते हैं जो टॉपिक बेस होते हैं, जैसे कि आपका पुरस्कार हुआ, ठीक है, पुस्तकें हुई, निर्धन हुआ, ठीक है, और ऐप हुआ, डे डे हुआ, सम्मेलन हुआ, इंडेक्स हुआ, इसको अलग से लास्ट में कराऊंगा। पहले मंथ वाइज आपका जो बिना टॉपिक के क्वेश्चन होते हैं उसको मैं मंथ वाइज कराऊंगा। तो मैंने अगस्त का वीडियो डाल दिया, अगस्त 2021 का, और मैं सितंबर का कल वीडियो बनाऊंगा। देन अगस्त और सितंबर से जो छूटे क्वेश्चन हैं, जो इधर उधर से मैं इकट्ठा कर रहा हूँ कई बुक से, नेट से, तो उसको मैं फिर से तीसरा वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें अगस्त और सितंबर का कंबाइन होगा। फिर हम लोग चलेंगे अक्टूबर की ओर। तो इसी तरह मैं करंट का वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तुगलकनामा के रचनाकार अमीर खुसरो हो गया। सल्तनत काल के सिक्के टका, शासगनी, जीतल किस धातु के बने थे? तो जो टंका था वो चांदी के, शासगनी ये भी चांदी के, और जो जीतल था वो तांबा का बना हुआ था, ठीक है। चलिए आगे देखिए, भारत में पोलो खेल का प्रचलन किया तुर्कों ने, ठीक है। कवि अमीर खुसरो किसके दरबार में रहे? अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहे, ठीक है। किसके सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया गया? तो देखिए डाक व्यवस्था का जो विस्तृत विवरण दिया गया इब्न बतूता के काल में, ठीक है। और देखिए एक बात और करना चाहता हूँ, मान लीजिए कि जीके तो आप कहीं से पढ़ सकते हैं, लेकिन जो बुक होता है ना, बुक में बहुत वास्ट होता है। अब उतना कवर आप सोचते हैं कि आप कर लेंगे, लेकिन आप कवर नहीं कर पाइएगा उतना, ठीक है। अभी तो टाइम है तो लग रहा है कि धीरे धीरे अच्छे से कवर करेंगे, लेकिन उतना हो नहीं पाता है। चलिए आगे देखिए, तैमूर ने किस वर्ष में भारत में आक्रमण किया? तो तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। और देखिए एक आधार होता है, पहले आधार बनता है, तो एक ही बार सोचिएगा कि पूरा जीके पढ़ लेंगे तो नहीं होगा, थोड़ा सा पढ़िए, कुछ हज़ार डेढ़ हज़ार क्वेश्चन याद कीजिए, टेस्ट लगाइए, आपका नहीं लगेगा टेस्ट में तो खुद आपको न्यू क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। आगे देखिए, किसके सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण हुआ? तो इब्न बतूता हो गया था। तैमूर ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। सिक्कों पर खलीफा का नायब खुदवाने वाला भारत का प्रथम सुल्तान था फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। कौन अपने को ईश्वर का अभिशाप कहता था? चंगेज खां।
किसे बगदाद के खलीफा ने मंसूर प्रदान किया? तो इल्तुतमिश, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? नसरुद्दीन महमूद, ठीक है। और अगर आप लोग ने पिछला पेट का एग्जाम दिया होगा तो जीके देखा होगा, जीके जो था वो ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं आया हुआ था, बेसिक ही क्वेश्चन था, सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे टॉपिक से, ठीक है। तो किसी टॉपिक के बारे में, किसी चैप्टर के बारे में हमें डिटेल से नहीं पढ़ना है, पूरा डीप में नहीं जाना है उसका। सीजीएल और आईएएस पीसीएस का नहीं हो रहा, ट्रिपल सी पेट का जो क्वेश्चन आएगा बहुत ही बेसिक आएगा जीके का, तो हर टॉपिक को टच करते हुए अच्छा अच्छा जो क्वेश्चन था, फेमस क्वेश्चन, वही क्वेश्चन पढ़ना है। ज़्यादा उसके बारे में डीप में यही नहीं कि सिंधु घाटी उठाकर तीन सौ क्वेश्चन आप रट दिए। चलिए आगे देखिए, किसे बगदाद के खलीफा ने मंसूर प्रदान किया? तो इल्तुतमिश हो गया। दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? नसीरुद्दीन महमूद, ठीक है। चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो इल्तुतमिश के। दीवान ए बंदगान का संबंध किससे है? तुगलक से। दिल्ली का सुल्तान जो भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है, फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। बलबन ने भव्य उपाधि धारण की, जिले इलाही, ठीक है। आगे देखिए, इल्तुतमिश द्वारा बनाया गया अतारकीन का दरवाज़ा जो कि अकबर के बुलंद दरवाजे का प्रेरणा स्रोत बना, स्थित है नागौर, जो कि जोधपुर में है, ठीक है। आगे, किसने चालीस तुर्की सरदार को लेकर तुर्कान ए चिलह चिहलगानी या चालीसा दल का गठन किया? तो इल्तुतमिश ने यह गठन किया था किसका? चालीसा दल, जिसे कहते थे तुर्कान ए चिहलगानी भी, ठीक है। आगे, अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम था अली गुरसास। मालिक कफूर को हजार दिनारी कहा गया क्योंकि उसे एक हजार दिनार में खरीदा गया था, ठीक है। आगे देखिए, अलाउद्दीन खिलजी ने किसके कहने पर सिकंदर महान के समान विश्व विजय की योजना को त्याग दिया, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने किसके कहने पर सिकंदर महान के समान विश्व विजय की योजना, जो सिकंदर महान था विश्व जीतने की योजना बनाया हुआ था, ठीक है, उसी तरह अलाउद्दीन खिलजी ने भी एक योजना बनाई विश्व जीतने की, ठीक है। लेकिन अलाउल मुल्क, ठीक है, अलाउल मुल्क के कहने के बाद उसने क्या किया, अलाउद्दीन खिलजी ने इस योजना को त्याग दिया। विश्व जीतने की योजना जो थी, जो अलाउद्दीन खिलजी ने देखा था, वो उसको त्याग दिया। किसके कहने पे? अलाउल मुल्क के कहने पे, ठीक है। आगे देखिए, दीवान ए रियासत यानी कि वाणिज्य मंत्रालय की स्थापना की अलाउद्दीन खिलजी ने।
सैन्य, किसने सैन्य शासन के क्षेत्र में दाग यानी घोड़े पर दाग अर्थात चिन्ह एवं छुलिया जो सैनिक के पहचान चिन्ह का प्रचलन किया, ठीक है। तो सैन्य शासन के क्षेत्र में, सैनिक के क्षेत्र में दाग जिसका मतलब होता है घोड़े पर दाग अर्थात चिन्ह एवं छुलिया मतलब सैनिक के पहचान चिन्ह का प्रचलन किसने किया? अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। चलिए आगे देखिए, किस सुल्तान की मृत्यु अफगानपुर तुगलकाबाद, ठीक है, में लकड़ी से बने स्वागत भवन के गिरने से हुई, ठीक है। तो गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। किस सुल्तान की मृत्यु अफगानपुर तुगलकाबाद में लकड़ी से बने स्वागत भवन के गिरने से हुई? तो गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है। चलिए आगे देखिए, यहाँ पे नहर होगा, नहर, ठीक है, यहाँ पर नहर होगा। नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान था गयासुद्दीन तुगलक। सुल्तान बनने के पूर्व किसका नाम जौना खां था? तो मुहम्मद बिन तुगलक का नाम जौना खान था, ठीक है। चलिए आगे देखिए, मुहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ हुई? थट्टा में। किस सुल्तान ने हासिबे सर्ब हक ए हर्ब यानी कि सिंचाई कर नामक एक नया कर लगाया? तो फिरोज तुगलक, ठीक है। चलिए, भूमि मापने का पैमाना गज ए सिकंदरी का प्रचलन हुआ सिकंदर लोदी के काल में, ठीक है। किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? मुहम्मद गौरी। आगे, दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर जजिया, ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था? तो फिरोज तुगलक ने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था, ठीक है। चंगेज खां का मूल नाम था तेमुचिन। तो दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन था, ऐसा ही क्वेश्चन आप लोग को मिलते रहेगा। कल आपको करंट का वीडियो मिलेगा, ठीक है, और शाम को भी मिल सकता है आपको किसका वीडियो, तो देखिए शाम को शायद आपको मैं बता रहा हूँ, गौतम बुद्ध हो गया, सिंधु घाटी हो गया, वैदिक सभ्यता भी हो गया, बुद्ध धर्म गौतम बुद्ध भी हो गया, ये भी हो गया, सल्तनत काल। देखिए अगला वीडियो आपका प्लेलिस्ट में देखेंगे, सिलेबस में उसके अनुसार बताएंगे।
हाँ याद आ गया, राजपूत काल का मैं वीडियो कल शाम को अपलोड करूँगा, ठीक है। और ये मेरा नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, इसी के थ्रू आपको पीडीएफ सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। हंड्रेड रुपीज़ में आपको करंट जीएस जीके जो फिफ्टी नंबर का आ रहा UPSSSSC PET में, सारा पीडीएफ आपको सेंड कर दिया जाएगा, ओनली सौ रुपीज़। और ये आप फ़ोन पे या गूगल पे कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, धन्यवाद।